हलो एन वेलकम फ्रेंट्स आएए देखते हैं कि पाइफन पर हम रेक्टेंगल पैटर्म कैसे प्रिंट करा सकते हैं तो सबसे पहले पाइफन की आईडी यह उपन कर लिजे एक वरियेबल मैं बनाता हूँ एक्स मैं लिखूंगा एक्स इक्वल टू इंट इंपूट अब इसमें हम वो मैसेज देंगे जो हम इसक्रीन पर दिखना चाहते हैं तो मैंने लिखा इंटर जैसे आप C लेंगोज में देते थे थे ना प्रिंट एफ में इंटर नमबर वैसे यहां देंगे इंटर द नमबर ओफ हम यूजर से लेंगे रोज आर ओ डब्लू S तो इंटर द नमबर ओफ रोज दे दी हमने यहां रोज की spelling । चाही कर लेते हैं तो यह हो गया ,चै के ने न प्रिंचे आएंगे अब यहां पर क्या करेंगे मीछे आ चुके हैं हम यहां पर फॉर ऽॉर लूप लिए हमने यह बनाया लूपशलाने प्लीए przest the string range. range function का use करेंगे. और यहां पर x को हम यहां पर x रखेंगे. ठिक है. यहां से color लगा लेते हैं. नीचे आते हैं. अब इसको print करвana है हमको. यहां पर print लेका हमने. और यहाँ पर star print करvana है. क्या print करvana है? star. तो यहाँ star हमने print करवा दिया. यहाँ पर मैं इसे close नहीं कर रहा, ध्यान दीजेगा फिर एक बार हम double-nate comma लगाते हैं और इसमें लिखते हैं हम star, कितने time x time हमें star को print करवाना है तो यहाँ x लिखा हमने और इसको हमें close नहीं करना है, ध्यान रखिएगा बस आपको करना है save तो यहाँ से save करते हैं मैं इसका नाम रखता हूँ u.py कोई भी नाम दे सकते हैं अब इसको करवाना है run आप देख सकते हैं, यह run हो चुका है हमारा program यह पूछ रहा, enter the number of rows अगर मैं 6 enter करता हूँ तो यह 6 rows print होकर आते हैं, ठीक है फिर एक बार run करवाता हूँ, देखता हूँ क्या होता है, फिर मैंने run करवाया ठीक है, इस बार मैं 9 देता हूँ, तो यह 9 time rows print होकर आ रहे हैं, ठीक है एक बार और इसको चलाते हैं, और देखते हैं कि इस बार क्या होता है इस बार मैंने फिर enter किया इस बार मैं 16 एंटर करता हूँ तो ये 16 टाइम रोज प्रिंट होकर आ रहे हैं तो उमीद है कि ये बात आपको समझ में आई होगी कि हम किस प्रकार से कर रहे हैं अगर वीडियो अच्छी लगए तो इसको शेयर करें लाइक करें मारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो